बारती जनता पार्टी ने ये जवाब क्यूं नहीं दिया के मोदी जी गुजराद छोड़ कर क्यूं भाग गए? वो बनारस क्यूं गए? इसका मतलब गुजरात में स्थिती खराब थी। इस परकार की बचकाना बातों इम्मेचोर जो एक अंग्रेजी का लफ्स है कि बजाए गंभी राजनितिक विशों पे चर्चा करें तो अच्छा है। भाजप्पा इतनी घबराई क्यों है? और एक ब अमेठी ने भगाया और जिस हमारी आदर्णिय मंत्री महद्या की आप चर्चा कर रहे हैं जो जिनको अब टिकेट दी है अब हार का हार की हैट्रिक का अमेठी ने माहौल बनाया ये समझ लीजिए अमेठी और राहूल गांदी जी उनका रिष्टा राजनितिक नहीं उनका रिष्टा मन आत्मा और शरीर का है अमेठी राहूल जी के मन और कणकण के अंदर बसती है और अमेठी के मन में राहूल जी ये रिष्टा परिवारिक है ये रिष्टा राजनितिक नहीं और ये अटूट बंधन भाजप्पा के घिनोने शडियंत्रों से नहीं तूट सकता राहुल जी ने अने को बार कहा है और कि अमेठी उनकी करम भूमी है अमेठी के लोगों का प्यार और सने राहुल गांधी जी के लिए बेजोड है अमेठी से उनका रिष्टा केवल एक निर्वाचित प्रतिनिधी का नहीं परिवार के एक सदस्य का है और इसलिए उन्होंने सदैव कहा कि वो अमेठी को कभी छोड़ नहीं सकते उसके साथ साथ दक्षिन भारत का एक बड़ा हिस्सा उत्तर और दक्षिन भारत का एक सांस्कृतिक और भाईचारे का रिष्टा रहा है पर मुजूदा परिस्थिती में जिस प्रकार से अलग अलग प्रदेशों की भाशा उनकी शेली उनके खानपान उनकी संस्कृति उनके जीने का तोर तरीका उस पर हमला किया जा रहा है मुजूदा मोदी सरकार और भारतिय जन्ता पार्टी के द्वारा दक्षिन भारत के तीनों प्रांटों से इसलिए मांग आई के उत्तर और दक्षिन भारत का एक सूतर है वो हमेशा एक दूसरे से जुड़े रहे इसलिए तीन प्रांटों ने केरल, करनाटक और तामिलनाडू से ये बार बार मांग आई के श्री रहुल गांदी दूसरी सीट से लड़ें तो अब अमेठी के साथ साथ रहुल गांदी जी ने ये फैसला किया जैसा श्री एक इंटनी जी ने आपको बताया के रहुल गांदी जी वाइनाड सीट से भी लड़ेंगे और वाइनाड ही क्यों क्योंकि वाइनाड का एक अनोखा सवरूप है भोगोलिक और सांस्क्रितिक दोनो भोगोलिक और सांस्क्रितिक तोर से तीनों प्रांतों को दक्षिन भारत के प्रांतों को जोडने वाली ये बहितरीन संसद्य शेत्र है जहां एक तरफ तामिल नाडू का पूरा नेलगिरी और तेनी का इलाका आ जाता है और दूसरी तरफ करनाटक का मैसूर का शेत्र को ये सीट जोडती है तो एक तरह से तीनों प्रांटों का प्रतिनिधितव उनकी भोगोलिक और सांस्कृतिक शेली का प्रतिनिधितव ये वाइनाड का संसदिय शेत्र करता है और इसलिए पार्टी ने और श्री राहूल गांदी जी ने ये निरिने किया कि वो एक तरह से इन तीनों प्रांटों का प्रतिनिधितव इस सीट संसदिय शेतर से लड़कर कर पाएंगे और दक्षिन और उत्र भारत में जिस प्रकार का एक जुटता का सूत्र है उसे और मजबूत कर पाएंगे कांग्रेस के कारेकरताओं के लिए ये एक हर्ष का दिन है कि दूसरी सीट अमेठी के बाद वाइनार सीट से भी श्री राहूल गांधी चुनाव लड़ेंगे अब आपके प्रश्णों का स्वागत है we'll have to take one by one if you speak all we'll not be able to I think A.K. इंचनी जी has already spoken on it भारती जनता पार्टी ने ये जवाब क्यों नहीं दिया कि मोदी जी गुजरा चोड़ कर क्यों भाग गए वो बनारस क्यों गए इसका मतलब गुजरात में स्थिती खराब थी इस परकार की बचकाना बातों immature जो एक अंग्रेजी का लफ्स है कि बजाए गंभी राजनितिक विशों पे चर्चा करें तो अच्छा है भाजप्पा इतनी घबराई क्यों है और एक बात और समझ लें पहले दिल्ली में चांदनी चौक ने हराया उसके बाद अमेठी ने भगाया और जिस हमारी आदर्णिय मंत्री महद्या की आप चर्चा कर रहे हैं जो जिनको अब टिकेट दी है अब हार की हेट्रिक का अमेठी ने माहौल बनाया ये समझ लीजिए अमेठी और राहूल गांदी जी उनका रिष्टा राजनितिक नहीं उनका रिष्टा मन आत्मा और शरीर का है अमेठी राहूल जी के मन और कणकण के अंदर बसती है और अमेठी के मन में राहुल जी ये रिष्टा परिवारिक है ये रिष्टा राजनितिक नहीं और ये अटूट बंधन भाजप्पा के घिनोने शडियंत्रों से नहीं तूट सकता मैम, you wanted to ask Sir, I'll come to you Yes, I'm taking the question, please Ma'am, this is not a fight with the left or the right This is a fight to espouse the aspirations of people of South India including people of Kerala This is a fight to give a befitting reply to those forces who are attacking the culture the language the way of life as also the deep connect between the two portions of India the North and South India between which Bharatiya Janata Party and Prime Minister Modi has created a deep divide This is a fight to give a message to people of Southern States that they are deeply valued that they are deeply respected that their culture that their language that their way of life that their food habits that their habits the clothes that they wear as also their entire way of life is important to the Indian National Congress as also to India as a unified country This is a fight against those forces who seek to divide India based on colour based on language based on way of life based on food habits based on the clothes you wear and that's why Rahulji has said I will represent Ameti but I will also represent the Southern States for they are an important part of India's way of life and India's way forward Okay, Janinder Sorry, I will come to you Si Cancress Cray Congres Cray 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 को धीरे-धीरे करेंगे अधरनिय मित्र जैसा मैंने एक और आधरनिय साथी के प्रशन के जबाब में कहा राहुल जी के लिए और कॉंग्रेस पार्टी के लड़ाई लेफ्ट और राइट की नहीं ये लक्षे उससे बड़ा है राहुल गांदी जी और कॉंग्रेस पार्टी दक्षन भारत के साथ हो रहे बहे दभाव दक्षन भारत की संस्कृति वहां के लोगों की जीवन शैली वहां के लोगों की भाशा उनकी जिन्दगी का तौर तरीका उनके खान पान का तौर तरीका उनके कपड़े पहनने का तौर तरीका और उनके पूरे जीवन जीने की शैली उस पर मोदी सरकार और भारतिय जन्ता पार्टी ने आक्रमन किया है उत्तर और दक्षिन के बीच एक अटूट रिष्टा रहा आदिकाल से रहा चाहे आप वेद पढ़िये और चाहे आप रामायन और महाभारत वो रिष्टा आपको आपको हर गरंथ के अंदर नजर आएगा महाभारत से लेकर और रामायन तक उस रिष्टे पर चोट पहुँचा रही है मौदूदा सरकार और इसलिए राहुल गांधी जी ने ने किया कि जहां अमेठी से उनका अटूट आत्मा का रिष्टा है उसके साथ-साथ वो वायनार की सीट इसलिए लड़ेंगे कि वो तीनों प्रांतों का एक तरह से दक्षिन भारत के प्रतिनिधितव करती है हमारा संदेश बिलकुल सीधा है दक्षिन भारत के हमारे आदर्निये वहां के नागरिकों को कोई भी सरकार आपकी जीवन शैली पर आक्रमन करेगी तो राहुल गांधी जी और पूरी कॉंग्रेस पार्टी पूरी ताकत से आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर आपकी जीवन शैली के सरक्षन के लिए खड़ी है और ये जो आपने कहा कि अमुक पार्टी जीती और अमुक पार्टी जीती मुझे नहीं लगता कि ये बातें प्रासंगिक रहेंगी राहुल गांदी जी के चुनाव लड़ने के बाद